Hello friends welcome to my channel तो आज का जो वीडियो है मेरा ये है ankushagnihotri और छुटकन्नी जिज्जी यानी Preeto पे। तो चलिए पहले मैं टाइटल पढ़ूँगी, फिर उसके बारे में मैं अपने कुछ विचार रखूँगी। आप लोग का क्या कहना है प्लीज मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और मैं यहाँ पे बार-बार यही रिक्वेस्ट करती हूँ, मैं अपनी वीडियो में कोई गाली नहीं देती हूँ, ठीक है, मैं कुछ गंदा नहीं बोलती हूँ। जो मुझे पॉइंट बोलना होता है रिएक्शन के हिसाब से मैं वो पॉइंट अपना रखती हूँ। और आप लोग भी प्लीज किसी के लिए कोई गलत वर्ड यूज ना करिए। हमारा जो मकसद है वो सामने वाले को उसकी गलती रियलाइज कराना है। अगर यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि मैं, अ, एक ही का फेवर लेके चलती हूँ, जो सही होता है उसको सही बोलूंगी, जो गलत होता है गलत बोलूंगी। एंड एक और चीज, काफी जो न्यू लोग ऐड होते हैं उन्हें बाकी काफी पुरानी चीजें नहीं पता होती है। ऑफकोर्स न्यू सब्सक्राइबर्स होते हैं तो उन, उन लोगों को काफी चीजें नहीं पता है, इसलिए बोलते हैं। लेकिन जिन लोगों ने दो साल से देखी हैं वीडियोस उनको हर चीज पता है, कौन सही कौन गलत। इसीलिए आज मैं यहाँ पे रिएक्शन देती हूँ उन वीडियोस के आधार पे भी, ठीक है। ठीक है, पुरानी चीजें कई बार लोग बोलते हैं कि छोड़ देनी चाहिए, लेकिन ठीक है, तुम्हारी जो न्यू वीडियोस हैं उसमें ही तुम्हारा ऐसा रूप दिख रहा है। तो भाई जो लोग कह रहे हैं कि बच्चे का सोचो, बच्चे का सोचो, उसके बारे में भी बात करेंगे आज, सिद्धार्थ के बारे में, है ना, कि एक अच्छी फैमिली फादर मदर का साथ में जो एक बच्चे की अपब्रिंगिंग करते हैं वो बच्चे के लिए ऑफ कोर्स सबसे बेस्ट होता है। लेकिन इस केस में क्या मदर उतनी डेडिकेटेड है? क्या मदर जो सही में सोशल मीडिया पे दिखा रही है वो एक्चुअली में अंदर से सोच रही है? नहीं, उसने खुद बोला था जो सोशल मीडिया पे दिखाते हैं वो चीजें अलग होती है, ठीक है। आज सब बात करेंगे। चलिए friends, welcome to my channel, it's me Swati. और सबसे पहले आज अभी एक अंकुश, अंकुश का एक वीडियो आया है, Second Sunday है इसलिए सुबह से शाम तक घर रहा। तो भाई Second Sunday, मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि Second Sunday का क्या सीन है। आपको पता ही होगा, ये है एक बेबस फादर इस टाइम कह सकते हैं, ठीक है। और जो हमारे राइट्स है ना, कानून ने कुछ राइट्स फादर मतलब मदर्स के राइट्स इतने स्ट्रांग हो गए हैं कि एक जो फादर है वो सही में बेचारा ही हो गया। और ये सिर्फ मैं अभी के लिए नहीं कह रही हूँ, ये जो फादर है इसके एफर्ट्स हम बहुत टाइम से देख रहे हैं अपने बच्चे से मिलने के लिए, उसके आँसू भी देखे हैं, उसके इमोशंस भी देखे हैं, उसकी तड़प भी देखी है, ठीक है, उसके गिफ्ट्स वगैरह भी दिए उसने। और जो लोग कहते थे कि ये कुछ नहीं कर रहा, कुछ नहीं कर रहा, अरे भाई सामने वाला उसको कुछ करने देगा तब वो कुछ करेगा ना, उसको मिलने ही नहीं दिया जाता। आज उस फादर के अंदर इतना डर भर दिया है। आज की वीडियो को देख के तो मुझे यही लगा वो उसका नाम तक नहीं ले पा रहा है। और लोगों ने बोला कि भाई आपका बेटा है, ठीक है, आपका वंश है, आपके घर का बच्चा है, आप उसको ओपनली, आप उसको कमल बोल रहे हो, ठीक है, कमल, अ, जिस रेफरेंस में उन्होंने बोला, लेकिन क्यों बोला आप लोगों ने सोचा, उसने आज क्लियर किया है कि मुझको इतना अंदर डर भर दिया कि मैं बोल ही नहीं सकता उसका नाम, है ना। तो खैर आप चौड़े में, आप उसके फादर हो, आप बिल्कुल आपको हक है, आप उसका नाम सिद्धार्थ बोलिए। और सिद्धार्थ के लिए जो लोग बोलते हैं कि देखिए मैं आपको बताना चाहती हूँ, एक बच्चे की मैं मैं भी अपने चैनल पे आज भी मैं यही बोल रही हूँ, पेरेंट्स का होना बहुत ज़रूरी है, साथ में जो अपब्रिंगिंग देते हैं। लेकिन जब ये पेरेंटहुड जब तो ये देते हैं ना, अगर टॉक्सिक एक भी जना इसमें से कुछ इतने ज़्यादा सामने वाले को मतलब गाली गलौज करे, लड़ाई झगड़ा करे, तो यही जो एनवायरनमेंट होता है ना, ये टॉक्सिक एनवायरनमेंट हो जाता है। अभी जो लोग कह रहे हैं उसको ले आओ, एक मौका दो, एक लास्ट मौका दो, देखिए अगर वो एक लास्ट मौका दे भी देता है, उसने शायद कल की वीडियो में भी क्लियर किया है, और ये मैं सिर्फ और सिर्फ वीडियोस के आधार पे बोल रही हूँ, इसमें मैं कुछ अपना एडिशनल नहीं डाल रही हूँ। आप लोग सब लोग जो यहाँ पे हैं, पेरेंट्स भी होंगे, जिनके बच्चे भी होंगे, आप सोचिए बच्चे के लिए दोनों इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन अगर बच्चे के सामने माँ बाप लड़ रहे हैं, एक दूसरे को गंदा गंदा बोल रहे हैं, एक दूसरे की फैमिली पे गाली गलौज हो रही है, रोज रोज लड़ाई हो रही है, तो क्या ये अपब्रिंगिंग उस बच्चे के लिए अच्छी है? ये टॉक्सिक रिलेशनशिप है ना, ऐसे माहौल में बच्चे क्या पॉजिटिव, क्या उसको अच्छा मिलेगा? वो कुछ गलत ही सीखेगा, गलत चीजें ही उसके दिमाग में जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आज हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले जो अभी अंकुश का वीडियो आया है जिसमें टाइटल था Second Sunday. अब मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ, विजिटेशन राइट्स Ankush को सितंबर से विजिटेशन राइट्स मिल चुके हैं कि हर Second Sunday वो अपने बच्चे के साथ टाइम स्पेंड कर सकता है, उसको मिल सकता है, ठीक है। लेकिन क्या कल संडे था, आपको पता ही है, तो कल क्या छुटकन्नी यानी कि Preeto ने अपने बच्चे को, है ना, अपने बच्चे के फादर से मिलवाया, अपने पेपर वाले हस्बैंड से मिलवाया उस बच्चे को? आपका रिलेशन, चलिए अभी हम लोग इस बारे में बात नहीं करते, जो चीजें चल रही हैं वो कोर्ट में है, लेकिन जब एक चाहते हैं ना कि ठीक है आप लोग साथ में ना रह के भी आप दोनों, काफी ऐसे कपल्स हैं आजकल जो बच्चे की जब बात आती है दोनों एक हो जाते हैं, आपको उस बच्चे को दोनों का प्यार मिले, ठीक है, लेकिन साथ रह के लड़ाई करना, एक रोज रोज उसके दिमाग में इतनी सारी चीजें जाना, उसके लिए तो ये बहुत नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आज क्या वाकई छुटकन्नी जिज्जी मिलने आई उस बच्चे से, उस बच्चे को उसके फादर से मिलाया? क्योंकि देखिए सोशल मीडिया पे तो बहुत टाइम से कि मुझको घर जाना है, और आपको पता है सेक्शन जो नाइन था वो डिस्पोज हो गया है, और उसके बाद भी अगर इनके दिमाग में ये होता चलो ठीक है कोई नहीं, हमारा छोड़ो, हमारे बच्चे के लिए जो चीज ठीक है, क्या उस चीज को लेके इतना ईगो हाई हो चुका है कि अभी भी अपने बच्चे का नहीं सोच के नहीं मिलने आई? ठीक है, मैं ये ट्रू वालों के लिए कह रही हूँ, आप खुद देखिए, उस बच्चे से उसके फादर को मिला देती, उस बच्चे की खुशियों के लिए सोच लो, उस बच्चे के फ्यूचर के लिए सोच लो। सब लोग Ankush को बोल देते हैं भाई एक मौका दे के देखो, एक मौका दे के देखो, आप मौका दे के भी देख लीजिए अभी क्या होगा। वो आज भी अपने बच्चे को अगर वो नहीं मिलवा रही है उसके फादर से, तो सोचिए उसके मन में कितनी सारी नेगेटिविटी है इस फैमिली के लिए, ठीक है, इस आ, Ankush के लिए कितनी नेगेटिविटी उसके मन में है, ठीक है। और बहुत सारे जो न्यू सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए समझ आता है, लेकिन जो पुराने सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने हर चीज देखी है इनके वीडियोस में कि किस तरह से इसको हैरेस किया गया, किस तरह से हर वीडियो में तड़पता था, तब ये भाग रही थी। तो भाई वो वाला टाइम भी उसने देखा है। और ये बार बार जो बोलते हैं ना कि मेरे को वो टाइम लाके वापस आप दे दो, जो आप लोग बोलते हो। और बच्चे के फ्यूचर के लिए ही, है ना, ताकि आ, साथ में अगर रहे, लड़ाई झगड़ा हो, ईगो में, ये बच्चा उस बच्चे के फ्यूचर के लिए ही ये डिसीज़न किया गया है कि हम लोग दूर रह के, ठीक है, दोनों का उसको प्यार दें। साथ में रहेंगे, लड़ाई झगड़ा होगा, उससे उसके ही फ्यूचर खराब होगा। और ये हमने कई कपल्स में देखा भी है, जब बच्चे को बहुत इफ़ेक्ट होता है, ठीक है। और देखिए ये चीज़ जो पेरेंट्स है वो भली भांति समझेंगे। और आज की वीडियो में भी उन्होंने क्लियर किया और मेरे को लगता है कि यार आपका बेटा है, आप उसको पूरा कमल बोलो, आप उसका नाम भी ले सकते हो, आपका हक है, ये हक आपसे कोई नहीं छीन सकता है। और विजिटेशन राइट्स को क्या मतलब इनके अगेंस्ट जाके अभी तक ये अपने बच्चे को नहीं मिलवा रही हैं उसके फादर से, तो ये क्लियर कर रहे हैं। इन्होंने बोला था कि मैं अपनी देखिए बच्चा जो होता है ना, एक बच्चा माता पिता के बीच में कहते हैं ना, एक पुल का काम करता है, ठीक है। जब रिलेशनशिप खराब होती है कई बार बच्चे के साथ दोनों आपस में जब नाराज होते हैं, बात कर लेते हैं, तो सब चीजें ठीक हो सकती हैं और हो सकती थी। लेकिन क्या आ, जो लोग Preeto को कहते हैं, ठीक है, Preeto ने अपनी तरफ से इनिशिएटिव लिया क्या आज Second Sunday जो बच्चे से जो डिसाइड हुआ था टाइम कि वो बच्चा अपने पापा से मिलेगा, क्या अगर ये चाहती तो सब कुछ ठीक नहीं कर सकती थी? लेकिन नहीं, सोशल मीडिया पे आके सामने वाले को गलत दिखाना है कि देखो मैं तो घर बसाना चाहती हूँ लेकिन वो नहीं बसा रहा, ठीक है, इस तरह की चीजें। लेकिन एक्चुअली में कौन क्या कर रहा है अब आपको गेम समझ आ रहा होगा, ठीक है। तो बच्चे को मिलवाना भी नहीं है, अपनी ईगो भी हाई रखनी है, अपनी शर्तें हाई रखनी है, ये इनका असली चेहरा है। और जो लोग बोलते हैं, देखिए बोलने वाले तो बोलते रहेंगे, उनका मुंह नहीं बंद कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर से कहती हूँ, मैं वीडियोस के आधार पर रिएक्शन देती हूँ और मैंने वीडियोस में देखा है किसकी कितनी गलती है। और मैं यहाँ पे ये भी नहीं कहूंगी कि Ankush की गलती नहीं होगी, Ankush ने भी गलती की होगी, लेकिन यार उसने एफर्ट्स किए हैं बच्चे के लिए, ठीक है। और आज भी विजिटेशन राइट्स, मुझको तो लगता है कि Preeto पे भी केस होना चाहिए कि वो विजिटेशन राइट्स जब उसको फादर को मिले हुए हैं तो किस आधार पे उस बच्चे को नहीं मिलवा रही उसके फादर से, है ना। कुछ मुझे इतनी चीजें जो लोग हैं जो कोर्ट में है वो बेशक बता सकते हैं, ठीक है, इस चीज पे मुझे बहुत नॉलेज तो नहीं है, लेकिन कुछ तो चीजें होती होंगी कि यार विजिटेशन राइट्स जब मिले हैं तो तुम क्यों नहीं उस संडे को, Second Sunday को उस बच्चे को फादर से मिलवा रही हो, तुम उस चीज का भी उल्लंघन कर रही हो, ठीक है। तो ये था मेरा वीडियो। और जो बोला था इन्होंने कि मैं फाइव हंड्रेड परसेंट अपना घर बसाना चाहती हूँ, अरे फाइव हंड्रेड परसेंट तो छोड़ दो, तुम एक परसेंट भी अपनी तरफ से क्या इनिशिएटिव ले रही हो? सिर्फ वीडियो में आके बोल देना बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा, अपने आप को ऐसे दिखा देना, ऐसे नहीं होता जी, ऐसे नहीं होता। अपनी तरफ से क्या एफर्ट्स कर रहे हो, ठीक है, रिलेशनशिप को सही करने के लिए। एक बच्चा है, अगर आप बच्चे को मिलवा देती शायद उसके मन में थोड़ा, कहते हैं ना कि मेल्ट डाउन हो जाता, लेकिन नहीं, तुमने ऐसा कुछ भी किया नहीं है।
और आ, अपनी ही घर में जो नंद है इनकी कंचन, उनको आने नहीं दिया जाता था। इन्होंने छह महीने तक मेरे ख्याल से वो आई भी नहीं थी। और आप उनके घर में देख सकते हैं, मैंने एक वीडियो देखा था जिसमें वो कहती कि बार बार हलवा नहीं मिलेगा और तुम तो खुद उसकी सास बनी हुई हो वहां पे, है ना, कि भिंडी देखो बहुरानी को कटी कटी सब्जियां मिल रही हैं। तो यार अभी ठीक है, तुम चाहे मजाक में ही बोल रही हो लेकिन गलत चीजें बोल रही हो, ठीक है। तुम जो जितना इंटरफेयर कर रही हो उस घर में, रोज वीडियोस में दिख रहा है। तो ठीक है हंसी मजाक करो, लेकिन ऐसी ऐसी चीजें जो तुम बोल जाती हो मजाक में, वो चीजें भी अगर उसके दिमाग में आ गई ना, रोज रोज हलवा नहीं मिलेगा, देखो बहुरानी को कटी कटी सब्जियां मिल रही हैं, है ना, भिंडी पूरी खत्म करके, मतलब ये सब चीजें आप सोच रहे हो, ठीक है, जो उसको बोला जाता था ना कंचन जो कभी कभी आती थी, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स ये था, बाकी कुछ कमेंट्स मैं Ankush की मैंने वीडियो पे देखे हैं तो मैं यहाँ पे पढ़ना चाहती हूँ। मैं भी एक औरत हूँ बट सही को सही और गलत को गलत बोल सकती हूँ। हम आज किसी ओल्ड लेडी को तो ये सब नहीं करेंगे। मुझे दुख होता है कि Preeto ने ये सब किया, अगर थोड़ी बुद्धि इस्तेमाल कर लेती तो सबकी लाइफ ठीक होती। वो खुद जानबूझकर कर रही है और अभी भी नहीं सुधरी तो कैसे कोई देख कर भी उसे लेकर आए, कभी नहीं लाना चाहिए बस। तो अगर आप उसको मौका भी देते हैं, ठीक है, फिर से घर में आके वो सब चीजें करती है और बच्चे के सामने दोनों पेरेंट्स की लड़ाई होती है, सास को गाली, ये सब चीजें उस बच्चे के लिए क्या अच्छी होंगी, मुझे आप लोग ही बताइए। ट्रू वालों से मेरा क्वेश्चन है ये, ठीक है, प्लीज आप मुझे बताइए। और उसने ये बोला है कि भाई जो चीज मुझे कोर्ट कहेगा, बच्चे के लिए जो चीजें मेरी तरफ से मेरे इसमें आएगी मैं करूंगा, वो पीछे नहीं भाग रहा है, ठीक है, हर चीज के लिए वो तैयार है। तो एक अच्छे दिमाग से, ठीक है, एक अच्छी पॉजिटिव थिंकिंग के साथ आप सोचिए बच्चे के लिए कौन सा एनवायरनमेंट अच्छा है, जहां पे दोनों माँ बाप लड़ रहे हो, एक दूसरे को मतलब गिराने पे लगे हुए हो, या फिर दूर दूर से एक दूसरे माँ बाप बच्चे को पूरा टाइम दे, ठीक है, जब उसका टाइम हो, ये एक अच्छा माहौल मिलना चाहिए कि वो गंदा माहौल, आप लोग प्लीज बताइएगा। अगर वो अभी भी बेटे से नहीं मिलवाती तो आप कोर्ट कंप्लेंट करो। तो लोग तो ये भी कह रहे हैं कि अभी भी अगर आपको बच्चे से नहीं मिलवाया गया तो आप कंप्लेंट करिए। हालांकि अब देखते हैं Preeto की तरफ से क्या वीडियो आया है। और ये तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डर है ना, सितंबर टू मार्च सात महीने हुए हैं। मतलब लोग भी ये कह रहे हैं कि जब कोर्ट ऑर्डर्स थे विजिटेशन के लिए सितंबर से मिल चुका है और मेरे ख्याल से सिर्फ एक बार मिलवाया गया है, तो कोर्ट ऑर्डर्स का भी उल्लंघन कर, करा जा रहा है यहाँ पे। आ, एक बार ही मिल पाए हो कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद, कोर्ट के ऑर्डर का भी मजाक बना के रखा है दूसरी साइड ने। आपके लॉयर कुछ एक्शन क्यों नहीं लेते? आप पुलिस कंप्लेंट कर सकते हो, कोर्ट के ऑर्डर का पालन नहीं किया जा रहा है। तो जैसे मैंने ये बात बोली, इन पे खुद अगर ये चाहे इनको अपने वकील से बात करके करना चाहिए भाई, जब इस चीज का तो फादर को बच्चे से मिलने से कोई नहीं रोक सकता, उसको विजिटेशन राइट्स मिल चुके हैं, है ना? बाकी अगर आप लोग लॉयर हैं या आप लोग को ज़्यादा चीज़ें पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा और मैं भी इस बारे में सर्च करूँगी और आपके साथ ज़रूर जल्दी से जल्दी वीडियो शेयर करूँगी। बात ये होती है आ, अभी भी कौन एफर्ट्स कर रहा है? आप ये देखिए, जो कहती थी ना मैं घर बसाना चाहती हूँ, मैं फाइव पॉइंट हंड्रेड परसेंट, वो सिर्फ़ बोलने के लिए ही था, ठीक है? बच्चे से क्यों नहीं मिलवा रही उसके पापा को, है ना? I think काफ़ी लोग समझ चुके होंगे एग्जैक्टली क्या चीज़ दिखाई जा रही है, क्या चीज़ें चल रही हैं, दिल में क्या है, लेकिन सोशल मीडिया पे सामने वाले को बुरा बनाने के लिए क्या क्या बोला जा रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये था मेरा वीडियो। I hope आपको अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.